अच्छा कितना पैसा दिए थे?
चौदह सौ पाँच सौ छः सौ रुपये उसको दे दिए ये इंदिरा आवास के।
किस चीज़ का पैसा दिए थे? इंदिरा आवास बनाने का पैसा क्या घूस?
हाँ पता घूस हाँ घूस हाँ।
हाँ कितने दिन पहले दिए थे?
अब तो अढ़ाई साल के हो गए अढ़ाई साल लगभग अढ़ाई साल।
हाँ अढ़ाई साल पहले दिए थे। आपने भ्रष्टाचार के बारे में सुना होगा, लेकिन पूरे भारत में झारखंड एक ऐसा राज्य है जहां भ्रष्टाचार में वैरायटी देखने को मिलेगी। और इस वैरायटी के जायकेदार स्वाद लेने वाले और कोई नहीं, बल्कि गांव के छोटे जनप्रतिनिधि से लेकर राज्य के बड़े जनप्रतिनिधि तक होते हैं और गांव प्रखंड के छोटे अधिकारी से लेकर जिले के तमाम आला अधिकारी तक होते हैं। और जब इस भ्रष्टाचार के सवाल को लेकर हम पत्रकार जब अधिकारियों के पास इसकी इसका बयान लेने के लिए जाते हैं, इसके बारे में पूछने जाते हैं, तो हमें भी उस भ्रष्टाचार के वेराइटी का जायकेदार स्वाद चखाने की कोशिश की जाती है। नमस्कार, मेरा नाम आदित्य आनंद है और आप Jillatop देखना शुरू कर चुके हैं। इस वक्त हम महागामा प्रखंड के सिनपुर पंचायत के गौरी किता गांव में मौजूद हैं। हमारे पीछे यहाँ पर दर्जनों की संख्या में गांव के लोग मौजूद हैं और इस गांव के लोगों का कहना है, आरोप है, हम ये कह सकते हैं कि इस गांव के लोगों का आरोप है कि इस गांव में फिफ्टींथ फाइनेंस यानी कि पंद्रहवें वित्त आयोग से जो है एक सड़क का निर्माण किया गया। हम आपको पहले वो शिलापट दिखाएंगे जहां पर लिखा हुआ है कि पंद्रहवें वित्त आयोग अंतर्गत योजना संख्या एवं वर्ष पाँच बटा दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस योजना का नाम गौरीकिता में मस्जिद से लेकर जहांगीर के घर तक पीसीसी पथ का निर्माण, ग्राम गौरीकिता पंचायत सिनपुर और प्राप्त राशि दो लाख आठ सौ रुपए। अभिकर्ता लाभुक समिति और प्रधान कार्यकारी समिति श्रीमती रेखा देवी। और हम आपको बता दें कि यह सड़क जो है आज से लगभग 10 दिन पहले जो है बना दिया गया, लेकिन 10 दिन बाद की यह स्थिति हम आपको दिखाएंगे जिसे देखकर आप तंग रह जाएंगे। आज 14 तारीख है और आज से ठीक एक महीने पहले जो है पंचायत चुनाव आने वाला है, जब गांव का सरकार बनेगा। और पिछले गांव के सरकार ने क्या कुछ विकास किया है ये हम आपको आज ग्राउंड जीरो से दिखा रहे हैं, जहां पर आज हमारे पीछे दर्जनों की संख्या में लोग उपस्थित हैं। और ये सड़क का हाल जो है ये हमारे भाई साहब करके दिखाएंगे कैसे, क्या क्या स्थिति है बताइए भैया।
ये गाँव का अभी दस दिन हुआ है ये करने से देखिए ये छर्री उखड़ रहा है पूरा।
पूरा गिट्टी उखड़ रहा है सड़क का।
ये उखड़ रहा है हाँ।
अच्छा, तो क्या मतलब कि कितना राशि से बना है ये सड़क बताइए?
दो लाख आठ आठ सौ करीब।
कौन है मुखिया जी?
मुखिया जी वही रेखा देवी।
रेखा देवी है।
जी।
कितने दिन पहले बना है रोड?
रोड वही एक एक महीना हो गया होगा।
इसका शिकायत आप लोग नहीं किए कितना गंदा रोड बनाया है कि उखड़ जा रहा है। ये हम आपको सड़क की स्थिति दिखाते हैं कि क्या है। ये सड़क का आप किनारा देखिए कि अगर मैं पैर ऐसे करता हूं तो ये सड़क जो है पूरी तरह से भरभरा जा रहा है। ये देखिए आप, और 10 दिन बीत चुके हैं ये स-, इन, इस सड़क को, लेकिन ये सड़क की स्थिति यही है कि ये सड़क जो है पूरी तरह से भरभरा चुका है। तो आप यह अंदाज़ा लगा सकते हैं कि साल का छोड़ दीजिए, महज कुछ महीनों में इस सड़क की क्या स्थिति हो जाएगी, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक महीना बाद पंचायत चुनाव आ रहा है बाबा।
ठीक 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 है ठीक ठीक बोल रहे हैं हाँ ठीक है।
हम्म? पाँच साल पहले क्या कुछ विकास हुआ पाँच साल में, पहले ये बताइए आप।
इससे पहले जो था पाँच साल पहले इससे इससे मुखिया से पहले नहीं कब कब कुछ नहीं काम। नहीं कुछ नहीं काम किया।
हाँ?
वो काम कुछ किया नहीं।
कुछ काम नहीं किया।
नहीं क्या काम कुछ नहीं किया।
हाँ?
ना।
क्या क्या काम आपको, क्या कितना उम्र कितना हो रहा है आपको?
हमारा तो लगभग साठ पैंसठ साल करीब।
साठ पैंसठ साल। वृद्धा पेंशन मिलता है आपको?
नहीं साल चार साल तो हो गए।
हाँ? आवास मिला है आपको?
हाँ अभी नहीं हमको मिला। पैसा अभी जो है ना पैसा हम दिए हैं प्रदीप अथी को मुखिया को समझे ना?
हाँ। कौन, किसको?
रेखा रेखा देवी को।
रेखा देवी को।
हाँ।
प्रदीप कौन है? उनके पति हैं।
पति हाँ।
अच्छा, कितना पैसा दिए थे?
चौदह हज़ार बात छः हज़ार रुपये उसको दे दिए थे।
किस चीज़ का पैसा दिए थे?
ये इंदिरा आवास के।
इंदिरा आवास बनाने का पैसा क्या घूस?
हाँ पैसा। घूस हाँ घूस हाँ।
हाँ? कितने दिन पहले दिए थे?
अब तो अढ़ाई साल के हो गए अढ़ाई साल लगभग अढ़ाई साल।
हाँ? अढ़ाई साल पहले दिए थे। कितना दिए थे?
नगद देते छः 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 हज़ार टका।
और?
और मतलब बाकी क्या कुछ जब मिलेगा तब देंगे और हाँ सब देंगे हाँ।
अच्छा, और बोले थे जो जब मिलेगा तब देंगे। छः हजार रुपया बनवाने का दिए थे, लेकिन अभी तक आपको नहीं मिला आवास।
हाँ। नहीं मिला।
किस घर में रहते हैं आप?
घर तो हमारा।
ये हम आपको घर जा कर के दिखाएंगे। ये शिवपुर सिनपुर पंचायत का गौरी किता गांव है, जहां की स्थिति यह है कि ये वो उस बूढ़े बाबा का घर है जो पिछले ढाई साल पहले जो है मुखिया जी को छः हज़ार रुपया, ऐसा ही इस बूढ़े बाबा का आरोप है कि उसने आवास लेने के लिए छः हज़ार रुपये दिए थे मुखिया जी को, लेकिन अब तक ढाई साल बीत चुके हैं, लेकिन अब तक इन्हें आवास नहीं मिला और इसी छप्पर में जो है यह अपना ज़िंदगी व्यतीत कर रहे हैं। और फिर हम इस ओर आएंगे जहां पर दर्जनों की संख्या में लोग हैं और यहां पर इस सड़क की स्थिति हम आपको एक बार फिर दिखाते हैं कि लगभग 15 से 20 मीटर का यह सड़क है और सड़क की स्थिति आप देख सकते हैं किस प्रकार से यह सड़क का जो है पूरा सड़क जो है भरभरा रहा है, इसकी गिट्टी जो है निकल जा रही है। और ये तमाम प-, पूरे पंचायत की यही स्थिति है, क्योंकि इससे पहले जब हमने वहाँ पर खबर दिखाई तो वहाँ के लोग भी यही बोल रहे थे कि हमारे पंचायत में क्या कुछ विकास हुआ है, लोगों ने उस विकास के बारे में बताया। अगर आपके भी गाँव में कोई तकलीफ है और आ-, अगर आप भी चाहते हैं कि हमारे गाँव में पाँच साल में जो विकास हुआ है उसका अगर हम हिसाब लें तो इसके लिए आप हम हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम भी आपके गांव आएंगे और पाँच साल में क्या कुछ विकास हुआ है इसके बारे में हम आप तक जरूर आपकी खबरों को प्रमुखता से चलाएंगे। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए और देखते रहिए Jillatop।
Sant Michael Anglo Indian School Mohanpur Godda Jharkhand. जी हाँ, सीबीएसई द्वारा मान्यता प्राप्त सीनियर सेकेंडरी स्कूल जहां पर एडमिशन ओपन हो चुके हैं। जी हाँ, यहां कक्षा नर्सरी से कक्षा बारहवीं तक की पढ़ाई योग्य, अनुभवी एवं प्रशिक्षित शिक्षक शिक्षिकाओं के द्वारा करवाई जाती है। यहाँ पर हर वर्ष बच्चे बोर्ड में 100 परसेंट रिजल्ट देते हैं। इसके अलावा इस स्कूल में कई और भी सुविधाएं हैं, जैसे बॉयज एंड गर्ल्स के लिए सेपरेट हॉस्टल की सुविधा, ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा, science lab, library, computer lab, खेलकूद, इंग्लिश स्पोकन इत्यादि। तो आप अपने बच्चे के सर्वांगीण विकास एवं उज्जवल भविष्य के लिए आज ही नामांकन कराएं Sant Michael Anglo Indian School Mohanpur Godda Jharkhand में।